तो भाई आज के टाइम पे कोई कस्टमर फंसा हुआ है ना तो वो है भाई tata nexon और महिंद्रा XUV 3XO वाला बायर। लास्ट ईयर इसी टाइम पे जुलाई में जो है tata nexon facelift स्पाइड हुई थी और उसके बाद भाई लोगों ने उसका इंतजार करना चालू कर दिया और जितनी भी गाड़ियां थी मार्केट में कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में उसको इग्नोर करके भाई नेक्सॉन फेसलिफ्ट का वेट किया। जैसे तैसे नेक्सॉन फेसलिफ्ट जो है अनवील हुई ईयर एंड में और इस ईयर के स्टार्टिंग में आपको जो है डिलीवरीज प्रॉपर तरीके से देखने को मिली। तभी भाई महिंद्रा XUV 3XO जो कि महिंद्रा XUV 3XO का सक्सेसर है वो स्पाइड होना चालू हो गई और उसको जो है महिंद्रा ने टीज करना चालू कर दिया। और जैसे ही बुकिंग स्टार्ट हुई सभी ने देखा भाई कितनी धमाकेदार बुकिंग्स इसको मिली थी, क्योंकि इसमें महिंद्रा ने कुछ क्लास लीडिंग फीचर्स ऑफर करे थे जैसे panoramic sunroof, 70 inches alloy wheel, एक बढ़िया TGDI turbocharge engine. अब जो tata nexon facelift के बायर्स थे ना वो स्विच हो गए महिंद्रा की 3XO में, क्योंकि कम पैसे में ज्यादा फीचर्स ये ऑफर कर रहे थे और भाई धमाकेदार बुकिंग के साथ लोग वेट करने लगे कि भाई अब ये डिलीवरीज दे दे। अब इससे हुआ क्या, tata nexon की सेल में पहली बार बहुत टाइम बाद डिक्लाइन देखने को मिला। अब tata वालों को नेक्सॉन की सेल्स बचाने के लिए कुछ तो करना था, कोई फेस्टिवल भी नहीं था, कोई ऐसी एनिवर्सरी भी नहीं थी, तो इनने जुगाड़ तुगाड़ करके एक ऑफर बनाया सेवन प्लस सेवन समथिंग, जिसमें सात साल में इनने सात लाख नेक्सॉन बेची, उस टाइप का कुछ इनने ऑफर बनाया और लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करी कि भाई हमने प्राइस ड्रॉप नहीं किया है, ये हमारा ऑफर चल रहा है इसलिए हमने प्राइस कम किया है। अब भाई जो महिंद्रा 3XO बुक करके बैठा था जिसकी फर्स्ट चॉइस नेक्सॉन थी, वो फिर कंफ्यूज हो गया कि अब यार मैं इसको चूज कर लूँ क्या, स्पेशली जो ऊपर के वेरिएंट वाले बायर्स थे। तभी भाई tata एक और धमाका करता है, tata Curvv का टीजर अनवील कर देता है और बोलता है भाई कि भाई tata Curvv आने वाली ही जल्दी। अब मैक्सिमम लोगों को लगा जैसा कि पहले tata ने बोला था कि भाई पहले ईवी को लेके आएंगे, लेकिन tata ने बोला भाई रुको, साथ में पेट्रोल और डीजल भी आने वाला है। अब जो भाई कस्टमर इसी टाइम लास्ट ईयर नेक्सॉन के स्पाइड होने के कारण रुका था वो पहुंच गया भाई 2024 की जुलाई में, और अब जो है अगस्त की डेट मिली कि जहां पे आपको tata Curvv शोकेस करी जाएगी, लॉन्च करी जाएगी। तो भाई अब उस कस्टमर को क्या करना चाहिए, तो उसी को सिंप्लीफाई करते हैं विदाउट कोई स्पेसिफिकेशन और टेक्निकलिटीज के साथ, चाहे वो 3XO हो चाहे नेक्सॉन। मैक्सिमम जो इसके बायर्स है वो मिड वेरिएंट चूज करना चाहते हैं, पेट्रोल वेरिएंट जैसे कि नेक्सॉन में क्रिएटिव वगैरह या प्योर प्लस वगैरह, और महिंद्रा की 3XO में ax5 जो है मैक्सिमम लोगों की चॉइस है। तो भाई जैसे महिंद्रा का 3XO है ax5 वेरिएंट जो कि टेन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड का आता है शोरूम। सिमिलरली tata nexon का जैसे प्योर प्लस एस है ये टेन लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास का आता है। तो भाई इन दोनों प्राइसेस के आसपास आपको tata Curvv का बेस वेरिएंट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि 4 मीटर प्लस है, टैक्सेशन थोड़े से हाई रहेंगे और 4 मीटर प्लस होने के कारण आपको जो है फीचर्स जो है थोड़े से ड्रॉप डाउन हो जाएंगे इस प्राइस में। लेकिन मेरे को लग रहा है स्टार्टिंग में इंट्रोड्यूसिंग प्राइस में आपको बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। हाँ, आपको फीचर्स नहीं देखने को मिलेंगे जो आपको करंटली XUV3XO के ax5 में मिलते हैं, नेक्सॉन के प्योर प्लस एस या क्रिएटिव में मिलते हैं, ये फीचर्स तो नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको एक बढ़िया 4 मीटर प्लस कूपे मिल जाएगी जिसमें आपको 500 प्लस लीटर्स का बूट स्पेस मिल सकता है। इंटीरियर में आपको बेटर लेगरूम मिलेगा क्योंकि व्हील बेस हाई है, और अगर tata nexon की तरह पचास हज़ार ऊपर लेके भाई छोटा सनरूफ भी दे देता है तो क्या बुरा है। तो अगर आपकी भाई इस प्राइजेस के आसपास फीचर्स की रिक्वायरमेंट है तो आप अभी भी महिंद्रा के XUV3XO या नेक्सॉन को चूज़ कर सकते हैं, curvv का वेट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको फीचर्स से ज़्यादा एक बड़े व्हीकल की रिक्वायरमेंट है तो आप जो है tata curvv का वेट कर सकते हैं। हाँ, नीचे के वेरिएंट में भाई वो लुक्स जो है डाइजेस्ट नहीं होंगे, मेरे को कंफर्म ऐसा लग रहा है, क्योंकि जैसे ही व्हील्स छोटे होंगे curvv जैसे व्हीकल वो बड़ी अजीब सी लगेगी, ना वो सेडान लगेगी ना एसयूवी लगेगी। तो यहाँ पे आपको जो है व्हील्स कभी ना कभी तो एड ऑन कराने पड़ेंगे। तो अगर आप ये कर सकते हैं तो आप जो है tata curvv का वेट कर सकते हैं।